36 गड़ के उपमुखिमादी अरुन साव ने कहा कि सन 1962 के बाद पहली बाद नरेन मोधी को लगातार तीसरी बार प्रधान मंत्री बनने का आउसर मिला है ये लोगसभा की जीत पीम मोधी की नियादेतुर में एतिहासिक जीत है और बहुत बड़ी जीत है शी साव ने ये भी कहा कि दस सल सरकार में रहने के बाद तीसरी बार बहुमत के साथ सरकार में आना भाजपावर राजजगुद की बहुत बड़ी उपलब्दी है डिप्टी सीम साव ने ये भी कहा कि लोगसभा चुनाओं के नतीजों से इस पस्ट है कि एक बार फीर प्रधान मंत्री मोजी के सशक्त नयादित वाली किंद सरकार के लिए जनादेश मिला है शी साव ने पूर्व सीम हुपेश बगेल पर निशाना साथते हुए कहा कि पूर्व मुखे मंत्री हुपेश बगेल सहीत कौंगरेस के सबी दिगजों की शर्मनाद हार हुई है अपने ग्री लोगसभा शेत्र में पूर्व मुखे मंत्री के रहते 4,38,000 वोटों से कौंगरेस को हार का सामना करना पड़ा है राजनाद ग्राव में हुपेश बगेल खुद हार गए हैं उनके सभी नजदी की मंत्री जिने बगेल ने टिकर डिलाई थी वह भी सभी हार गए हैं पूर्व मुखे मंत्री को बताना चाहिए कि आकिर इस शर्मनाक हार की जिम्मेदारी किसकी है देखिए यह जो लोकसफ़ा का चुनाव का परिणाम आया है यह बहुत एतिहासिक और बहुत बड़ा परिणाम है 1962 के बाद पहली बार किसी नेता को तीसरी बार कुधान मंत्री बनने का जनादेश मिला है दो बार लगातार दस साल सरकार चलाना और तीसरी बार भी बहुमत लेकर आना यह बहुत बड़ी बात है आज की फरिष्टितियों में और इसलिए यह एंडिये और भारती जन्ता पार्टी की जीत बहुत बड़ी जीत है नरेंद्र मोदी जी के नेत्रतों में दस सालों में उन्होंने जो काम किया है जन्ता ने उन्हें आसिरवाद दिया है विक्सित भारत के निर्वान का और जहां तक का समधर रूप से विस्टेशन करने की बात है पूरी इंडी गडबंधर ने जितनी सीटे पाई है अकेले भारती जन्ता पार्टी ने उससे अधिक सीटे लेकर आई और आप आगड़े देखें कोई नस्दीक भी नहीं है भारती जन्ता पार्टी और इसलिए भारती जन्ता पार्टी और NDA के लिए यह बहुत बड़ी चीत है यह जरूर है कि हमारी अपेच्छाओं के अनलूप नहीं आया है परिणाम और जो परिणाम आया है जन्ता ने जो जनादेश दिया है यह अभी अपने आप में बहुत बड़ी और एतिहासिक है उ कि कांगरेश ने अपने सभी बड़े लेताओं को चुनाओं के बैदान में उता रहा था सब के सब पराजीत हुए और इसलिए चतिरगर में भी 11 में जो 10 सीटे भारती जन्ता पार्टी ने जीती है वह बहुत बड़ी जीत है चतिरगर की जन्ता को इसके लिए धन्याद देता हूँ अवालवित करता हूँ कि उन्हों ने नरेंद्रमोदी जी और भारती जन्ता पार्टी के उपर वरोशा किया और 10 ये नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार देश के प्रधान मंत्री बनाने के लिए जन्ता ने जनादेश दिया है सभी को जनादेश का सम्मान करना चाहिए जोड तोड़ी राजनिती अधी इंडी गड़ बंधन के नेता करते हैं तो ये लोगतंत्रिक परंपरा और व्युस्ताओं के भी प्रित होगा दिखे जिस प्रकार से ये इंडी गड़ बंधन करगरिस के नेता न जाने क्या क्या कह रहे थे सब प्रकार के सदी अर्व गड़ा जोड़ों धर मुश्ता है कि और रिफल समनर और देजिस से काम करेंगे देश को घर्षली का करेंगे